प्रोग्राम की शुर्वात हम यहां पर कर रहे हैं कॉंग्रस पार्टी के अध्यक्षपत को लेकर काफी समय से चर्चा हो रहे थी सोनिया गांदी का यह बयान सामने आ चुका है कि वो ही आखरी समय तक अध्यक्षपत पर बनी रहेंगे लेकिन इस बीच देखा जाये तो कॉंग्रस पार्टी वे पार्टी के कई नेता ऐसे थे जिन्हों ने राहूल गांदी का समर्थन किया जिन्हों ने यह कहा कि राहूल को जिम्मेदारियां समालनी चाहिए राहूल गांदी को अध्यक्षप बनना चाहिए और अगर राहूल गांदी अध्यक्षप बनते हैं तो इसका बहुत बड़ा फायता होगा फिलाल अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो राहूल गांदी इतना तो समझ रहे हैं कि पार् राहूल गांदी युवा है और उनोंने जो जिम्मेदारियां अभी तक निभाई हैं वो काफी हद तक ठीक भी है राहूल गांदी अब चीजों को समझ रहे हैं राहूल गांदी ये देख भी रहे हैं कि जनता क्या चाह रही है राहूल गांदी ये देख भी रहे हैं कि बदल यह बदलाव जंता को पसंदार है क्योंकि कॉंघर स्थ operator कża इस वक्रेश। इस वक्रेश यह पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जमीन इस तरके मुद्दों को यह वघा time काश्चchyasan пом institute यह पूरी कोशिश भी कर रही है कि क्या वाकई में आने वाले समय में स्थतियों को बदलने की कोशिश कॉंग्रिस में शुरू करती है दरसल कॉंग्रिस ने जमीनी स्थर के मुद्दों को जब से उठाया है तब से बीजेपी के लिए मुश्किले बढ़ चुकी है क्योंकि ज जमीनी स्थर के मुद्दों पर बात करें लेकिन क्या वाकई में आने वाले समय में हालात बदल सकते हैं वैसे अगर बात करें तो चुनाओं से पहले अगर उत्तर प्रदेश की में बात कर लेता हूं तो अगर उत्तर प्रदेश में हालात बदलती है कॉंग्रिस पार्टी क साल वीजार चौइस की अगर मैं बात कुरूं तो साल वीजार चौईस में अगर तस्वीर बदलती है तो बहुत बड़ा फाइदा जिया वहत बड़ा फाइदा कॉंग्रेस पार्टी को होगा क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी भीते काफी इस समय से इस बात का इंतजार कर ही रही थी कि कैसे चुनाओ को जीता जाए कैसे चुनाओ में जीता हासिल की जाए और चुनाओ जीतने के लिए अब तमाम तरह की रणीतिया इस वक्त बनाती दिखाई दे रही है कॉंग्रिस पार्टी में बदलाव हो रहे हैं कॉंग्रिस पार्टी में जो बदलाव हो रहे हैं ये बदलाव बताता है कि फिलहाल राहूल और प्रियंका गांधी के डिसीजन सही है राहुल और प्रियंका गांधी जो काम कर रहे हैं वो सही है जनता उनसे सहमत है और जनता की सहमती होना बहुत जादा ज़री है जिस राजनीतिक पार्टी के साथ जनता का साथ हो जाता जो राजनीतिक पार्टी जो है वो जनता के मुद्णों को उठाती है जो राजनीतिक पा यहां समय था साल 2014 के समय मूधी लहर खूब देखने को मिल रहीती है मूधी लहर में तमाम बीजेपी नेताूं को फायदा हुआ लेकिन क्या वाकिए मे आने वाला जो समय है वो मोदी लेहर के लिए नहीं है हाल फिलाल के अगर मैं बात करूँ तो हाला तो इतने ही बया कर रहे हैं कि फिलाल मोदी लेहर खत्म हो चुकी है कॉंग्रेस को फायदा मिल रहा है राहूल प्रियंका गांदी की महनत रंग ला रही है और राहूल प्रियंका गांधी की मेहनत के बदौलत कॉंग्रेस पार्टी उपर उठ रही है यानि पार्टी को उपर उठाने में पार्टी को नई दिशा देने में राहूल और प्रियंका गांधी का बड़ा योगदान है राहुल और प्रियंका गांधी ये समझ रहे हैं कि क्या आने वाला जो समय है वो बदल रहा है फिलहाल आने वाला समय युवाओं का ही है और युवा तो ये देखी रहा है कि हमारे मुद्दों को कौन उठा रहा है युवा तो ये समझी रहा है कि कौन है आखिरकार जो हमारे मुद्दों को पूछेगा तो यहां पर अगर हम बात करते हैं तो राहुल और प्रियंका गांधी काफी हद तक चीजों को समझ रहें और इसलिए वो युवाओं की मुद्दों को उठा रहे हैं जमीनी इस तर के मुद्दों को उठा रहे हैं और जमीनी कुछ चुनावों में मुश्किलों का सामना भी करना पड़ सकता है क्योंकि फिलहाल की अगर मैं बात कर लेता हूं तो काफी हद तक इस्थती क्या है वो यह बताती है कि जंता अब कॉंग्रिस का साथ देखने की कोशिश करें क्योंकि बीते 70 साल कॉंग्रिस ने राज किया सतर साल बहुत बड़ा समय होता है बहुत बड़ा अंतर होता है उस समय भी चीज़े हुआ करते थी लेकिन चीज़े इतनी खराब नहीं थी मोधी राज में जितनी चीज़े खराब हुई है तो हाल फिलाल कि अगर मैं बात करता हूं तो वाकई में आने वाले समय में अगर का पूरा ध्यान कांग्रेस के तरफ चला गया राहुल प्रियंका गांधी की रणीतियों की तरफ चला गया तो शायद पीचेपी के लिए मुश्किल हो ही जाएगी और कांग्रेस ने अब देखे शुरुआत की है सोसल मेडिया के जरिये हाली में खबरे सामने आई थी कि सोसल बदल रही है आने वाले समय में काफियत तक बदलाव हो रहा है और यही जो बदलाव है न यही कॉंग्रेस पार्टी को उपर ले कर जाएगा एक वक्त था जब कॉंग्रेस पार्टी में दरार देखने को मिली थी गांधी परिवार में कलह देखने को मिली थी पार्टी की लगता है तो ऐसे ऐसी राजनीतिक पार्टी हैं जिनका बेडा गर्ग हो जाता है तो बेडा पार हैंपर ओ रहा है कॉंग्रेस पार्टी क जुँकि वक्त का पहिया जब गूमता है तो सारी चीजे को पहिया और आगर同 pa और Congress Party पर भरोसा करना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात है हाला कि अगर मैं बात कर लेता हूँ तो आने वाले समय में इतना तो जरूर कहा जाएगा कि Congress Party ने अगर एक नई शुर्वात की है और नए अभियान अगर आने वाले समय में करती नजर आएगी तो फायदा बहुत बड़े अंतर से होगा राहुल और प्रियंका गांधी की बड़े इसतर पर मेहनत जारी है राहुल प्रियंका ये पूरा पूरी कोशिश कर रहे हैं कि Congress को मजबूत इस्तित लाए काफी हद तक अगर मैं बात कर लेता हूँ तो फिलाल आने वाले समय में बहुत बड़ा फायदा किसको मिलेगा जी हां बहुत बड़ा फायदा मिलेगा राहुल गांधी को प्रियंका गांधी को और Congress Party को तो यहां पर Congress Party विजय की और जा रही है जी हां विजय का रत तयार हो चुका है और उस विजयरत में राहुल प्रियंका और सुनिया सवार होते नजर आ रहे हैं तमाम राजनीतिक पार्टियां इस वक्त बीचे चल रहे हैं क्योंकि प्रियंका गांधी ने यह साबित कर दिया कि अकेले वो उत्तर प्रदेश के विधान सवाचुनाव में चीत हासिल करेंगी और आने वाले समय में कॉंग्रेस अच्छा प्रदाशन करेंगी आज के लिए तना ही आप से फिर मुलाकात होगी तब तक लेजा दीजे नमस्कार